हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? I wish कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आज आपका दिन बहुत ही अच्छा रहा होगा ट्रेडिंग में। तो स्वागत है आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SCRIBE कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आपसे हमारी कोई भी नई वीडियोस मिस ना हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज मार्केट के इस मूवमेंट के साथ हमारा डे कैसा रहा और आज हमने ट्रेड लिया या नहीं लिया। लिया तो क्या रहा उस ट्रेड के अंदर, प्रॉफिट रहा, लॉस रहा, क्या हमने आज हमारी स्ट्रेटेजी को फॉलो किया, क्या हमारी साइकोलॉजी ने हमारे साथ आज मार्केट आवर्स में वर्क किया, वो हम देखते हैं। तो चलिए चार्ट की तरफ चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो आ गए हैं हम हमारे चार्ट पर। ये है Nifty 50 का पाँच मिनट का चार्ट। Nifty ने कल इस ग्रीन कैंडल के साथ हमें यहाँ कहीं क्लोजिंग दी। क्लोजिंग देने के बाद आज जब मार्केट में ओपन हुए हम, तो यहाँ पर Nifty ने एक कल की ही रेंज के अंदर, ये हमारा प्रीवियस डे हाई है और ये हमारा प्रीवियस डे लो है, इसी के अंदर कहीं हमें आज Nifty ने इस कैंडल, इस रेड कैंडल के साथ हमें ओपनिंग दी। ओपनिंग देने के बाद हमें एक अच्छा मूवमेंट दिखा डाउन साइड में, बट यहाँ पर हम कोई एक ऐसी पोजीशन नहीं बना सकते थे जहाँ पर हम कहीं एक ट्रेंड के अंदर बाइंग क्वांटिटी के साथ बैठ सकते। तो यहाँ पर मार्केट नीचे आया, यहाँ से फिर इसने वापस एक थोड़ा सा पुल बैक लिया और उसके बाद यहाँ नीचे आया। नीचे आने के बाद यहाँ पर हमारा डे लो था, प्रीवियस डे लो, जहाँ पर ये रिटेस्ट करने नहीं आया, बट यहाँ से ये वापस आगे चला गया। उसके बाद जब ये यहाँ पर आके इसने यहाँ पर प्रॉपर हमारा एक रिटेस्ट किया प्रीवियस डे लो का, तो हम एक डाउन साइड के ट्रेड के अंदर एंट्री लेने के लिए हम बैठे थे। हम यहाँ पर वेट कर रहे थे कि अगर एक साथ अगर कैंडल नीचे की तरफ बन जाती तो हम यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर पाते, क्योंकि हम जो चाहते हैं वो चाहते हैं कि यहाँ अगर मार्केट ने टेस्ट किया है तो यहाँ पर आने के बाद मार्केट थोड़ी देर होल्ड करे, यहाँ पर रुके, तो वही हुआ। जस्ट वेट अ मिनट। उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे होल्ड किया और दो कैंडल यहाँ पर बनी, जो कि आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पर एक दो कैंडल ने होल्ड बनाया और यहीं पर उसने कंसोलिडेट करके फिर यहाँ पर हमें इस कैंडल ने, ये जो आप बड़ी रेड कैंडल दिख रहे हैं, इसने यहाँ पर हमें ब्रेकआउट दिया, सॉरी ब्रेकडाउन दिया। ब्रेकडाउन देने के बाद हमें यहाँ पर एक नीचे का डाउन साइड का एक अच्छा मूवमेंट मिल सकता था आज कैप्चर करने को, पर हमने आज Nifty 50 के अंदर ट्रेड ना लेके आज हमने bank nifty में ट्रेड लिया, क्योंकि वहां पर हमें मूवमेंट और अच्छा कैप्चर करने को मिला। तो चलिए एक बार bank nifty के चार्ट की तरफ चलते हैं।
ये है bank nifty का पाँच मिनट का चार्ट जिसमें हम ट्रेड लेते हैं और bank nifty ने इस ग्रीन कैंडल के साथ यहाँ कहीं हमें एक ओपनिंग दी, कल की ही प्राइस के अंडर हमें यहाँ पर क्लोजिंग दी। और एक चीज आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं, जस्ट वेट अ मिनट, कि bank nifty का ये जो चार्ट है उस चार्ट के आप मूवमेंट देखिए। उस चार्ट की मूवमेंट ये है कि पिछले तीन दिनों से आप ये पाँच फरवरी की कैंडल है, ये जो अपन रेड वाली कैंडल देख रहे हैं नौ पंद्रह की, जिसके अंदर हमें एक हाई वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, ये वाली red candle, just wait a minute, ये वाली रेड कैंडल हमें पाँच तारीख की है। उसके बाद पाँच तारीख को यहाँ पर एक हाई मारा, उसके बाद मार्केट यहीं पर चल के वापस इसी हाई को इसने यहाँ पर टेस्ट किया, उसके बाद यहाँ पर क्लोजिंग हुई पांच तारीख पाँच तारीख की। उसके बाद छह तारीख में bank nifty यहीं कहीं इसी रेड कैंडल के साथ ओपन हुआ, उसने भी इसके हाई को ब्रेक नहीं किया और ना ही लो के नीचे हमें कोई ऐसा ट्रेड दिया जहां पर हम कहीं एक पोजीशन बना पाते। वही ऐसा हुआ कि यहाँ पर एक इसने यहाँ पर अपना डे लो मारा, उसके बाद ये उसी जोन के अंदर ट्रेड करता रहा। आप ये छह तारीख का, जस्ट वेट अ मिनट, आप ये छह तारीख का चार्ट देख सकते हैं कि छह तारीख का ये जो पूरा चार्ट है, ये पूरा चार्ट पाँच तारीख के चार्ट के अंदर ही ये बन गया पूरा और यहीं आसपास कंसोलिडेट करता रहा। अगर हम इसके अंदर ट्रेड प्लान करते या ट्रेड में एंट्री लेते, अगर डाउन साइड की भी कि हम ये देखते कि प्रीवियस डे लो का इसने ब्रेकडाउन नीचे कर दिया है तो अपन यहाँ ट्रेड बना लेते हैं, बट ऐसा कोई मूवमेंट दिखा नहीं, क्योंकि अगर यहाँ पर हम ट्रेड बनाते तो यहाँ पर ट्रेड हम रीटेस्ट पर बनाते और रीटेस्ट करने के बाद मार्केट ने यहाँ से हमें नीचे की तरफ डाउन साइड मूवमेंट ना देकर इस रीटेस्ट को इसने ऊपर किया और यहाँ पर अगर हमारा कहीं ऐसा होता तो वो हिट हो जाता, इसलिए हम बच गए कि हमने कोई इसमें ट्रेड नहीं प्लान किया। उसके बाद जब हम बात करते हैं आगे की, तो जब हम आगे मूव करते हैं तो ये आ जाता है हमारा सात फरवरी यानी कल के दिन का चार्ट, जहां पर ये जो अपन देख रहे हैं कि पिछले जो हमने डे हाई मार्क कर रखा है, मार्केट उसी रेंज के अंदर हमें वापस ओपनिंग देता है और वही हाई के अंदर ये आप देख सकते हैं जो रेड कैंडल ने हाई मारा, ये हमारे जो पिछले पांच और छह तारीख का हाई था उसी हाई के अंदर इसने हाई मारा और वापस इसी कंसोलिडेशन फेज के अंदर ये पूरा दिन भर चलता रहा। इसने कोई एक अच्छा मूवमेंट हमें नहीं दिखाया जहां हम कोई ट्रेड बन पाते। और अगर मैं आपको इसके क्लियरली एक मूवमेंट दिखाऊं तो हम चलते हैं इसके डेली टाइम फ्रेम के चार्ट में। जस्ट वेट अ मिनट, वहां आपको थोड़ी पिक्चर और थोड़ी क्लियर हो जाएगी कि हाँ भाई उस टाइम पे क्या चल रहा था। ये है bank nifty का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट। और अगर हम डेली टाइम फ्रेम के चार्ट की बात करें, ये जो आज आप रेड कैंडल देख रहे हैं ये आज का मूव है मार्केट के अंदर जो आज आया, ठीक है। बट अगर हम इस रेड कैंडल को हटा दें, ये वाली, ये जो बड़ी रेड कैंडल है ये जो आज बनी है, इस कैंडल को अगर हम आज हम हटा देते हैं एक बार के लिए, तो आप ये देखिए कि लास्ट जो तीन कैंडल है, ये वाली तीन कैंडल, ये जो आप छोटी तीन कैंडल देख रहे हैं, ये तीनों कैंडल प्रीवियस डेज की कैंडल है, एक तो 5 तारीख की, 6 तारीख की, 7 तारीख की, और इन तीनों कैंडल्स ने अपनी जो ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस थी वो तीनों बिल्कुल आसपास ही बन गए और बिल्कुल एक के अंदर एक ही कैंडल बन गए। और हमें यहाँ से क्लियर दिख रहा है कि मार्केट कितना कंसोलिडेशन फेज के अंदर था और हमने अच्छा हुआ कि ट्रेड नहीं लिया, अगर ट्रेड लेते तो हम फंस जाते इसके अंदर। तो हमारा कल एक अच्छा मूवमेंट था कि यार अगर मार्केट इस, इस रेंज को ब्रेकआउट देता है, ये 3 दिन की रेंज को अगर कहीं भी ब्रेकआउट देता है या ब्रेकडाउन देता है तो हम इसके अंदर ट्रेड बनाएंगे, और सेम आज वही हुआ। ये है 5 मिनट का चार्ट। और अगर हमें प्रीवियस डे हाई का जो हमने जोन बना रखा है इसको अगर मैं आगे आपको और ड्रैग करूं तो आप यहाँ पर क्लियर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक प्रॉपर यहाँ पर इसने हमें ब्रेकआउट नहीं दिया। कई लोग बोलेंगे कि हमें ब्रेकआउट दिया, बट हम ब्रेकआउट लेने के बाद इसमें रिटेस्ट का वेट करते तो वो हमें नहीं मिला, और उससे पहले तो मार्केट ने नीचे की हमें डाउन साइड मूवमेंट दे दी, क्योंकि यहाँ पर मार्केट खुला, मार्केट ओपन होने के बाद ये ऊपर गई इस कैंडल, ये वापस नीचे आ गई, वापस इसके, और उसके बाद जब ये बुलिश कैंडल एक ऊपर गई तो हमने सोचा था कि एक अच्छा मूवमेंट आया है तो हो सकता है कि कैरी ऑन करे, बट इसकी नेक्स्ट कैंडल में आप देख सकते हैं कि मार्केट हमको क्या बताना चाह रहा है कि जो रेड कैंडल इस ग्रीन कैंडल से भी ज्यादा पावर वाली रेड कैंडल बन गई, वो ये बताना चाह रहा है कि भैया बायर इतने एक्टिव नहीं है जितने ज्यादा सेलर एक्टिव है। और उसके बाद मार्केट ने इस जोन को, हमारा जो, जो जोन था इस जोन को ऊपर ब्रेकआउट ही नहीं किया। उसके बाद क्या होता है कि मार्केट नीचे ही थोड़ा सा कंसोलिडेट करके और यहाँ पर प्रॉपर यहाँ पर इसने इसका रिजेक्शन लिया, और रिजेक्शन लेने के बाद में आप प्रॉपर एक यहाँ पर एक अच्छा मूवमेंट देख सकते हैं कि जो हमें डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिला। और ये अगर हम यहाँ पर एक अच्छा हमारा जोन बनाना चाहें तो ये जहाँ से मार्केट की रैली स्टार्ट हुई यहाँ से, ये एक जोन हमारा बहुत ही क्रूशियल जोन हो जाएगा। आगे कभी हम ट्रेड लेंगे और इस जोन के आसपास कहीं मार्केट आता है तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी डिमांड एंड सप्लाई जोन हम यहाँ पर बना सकते हैं कि मार्केट ने बहुत अच्छा यहाँ पर मूवमेंट दिखा है। वहीं अगर हम देखते हैं मार्केट यहाँ पर आया और यहाँ से इसने वापस थोड़ी रिकवरी की, बट यहाँ से वापस इसने नीचे की तरफ एक डाउन साइड मूवमेंट दिया। तो वो कैसे, जो हमने यहाँ पर प्रीवियस डे लो बना रखा था उसको अगर अपन ड्रैग करके देखते हैं आगे की तरफ, तो एक बार आप देखना है आपको एक, ये देखिए, ये मैंने यहाँ पर एक मेरा प्रीवियस डे जो था मेरा, ये मैंने यहाँ पर ड्रैग कर दिया है। अब देखो आप यहाँ से मार्केट नीचे गिरता है, गिरने के बाद क्या होता है, प्रॉपर ही यहाँ जाके एक प्रॉपर रिजेक्शन लेता है। आप ये जो कैंडल देख रहे हैं रेड वाली, ये यहाँ पर इसने एक प्रॉपर रिजेक्शन लिया है और रिजेक्शन लेने के बाद यहाँ पर इसने थोड़ी देर हॉल्ट भी किया है। हॉल्ट करने के बाद जैसे ही इसने यहाँ पर एक ब्रेकडाउन दिया यहाँ पर इस रेड वाले कैंडल के साथ, तो एक क्विक मूवमेंट आप देख सकते हैं, यहाँ पर हम एक ट्रेड ले सकते थे।
तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप कि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो। हमारी स्ट्रेटेजी किस पर हमने आज ट्रेड लेने के बारे में सोचा, क्या हमारी साइकोलॉजी रही, अगर कुछ हमारे से गलतियां भी हुई तो हम वो आगे आने वाली वीडियोस में सुधारेंगे, ट्रेडिंग में सुधारेंगे कि हमें कैसे हमें एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है। उसकी जर्नी में हमें जो जो लर्निंग प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा वो हम ज़रूर गुजरेंगे।
और देखेंगे कि हम कैसे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। I wish कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे ऐसी हमारी कोई भी आने वाली वीडियोस मिस ना हो और आपके पास हमारी सारी वीडियोस टाइम पर पहुंचते रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले ट्रेडिंग डे पर हमारी स्ट्रेटेजी और किस चीज़ को लेकर हमने ट्रेड लिया उसके साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।